दोस्तों, हमारे इस चार्ट पैटर्न का नाम है थ्री वाइट शोल्डर। दोस्तों, ये एक बुलिश पैटर्न होता है। इसमें आपको तीन candle नज़र आती हैं। दोस्तों, वो भी बुलिश candle होती हैं, जिसमें अपर बाई अपर candle सीढ़ियों के आकार की दिखाई देती हैं। दोस्तों, इसमें ये एक बुलिश candle होती हैं और ये मार्केट को डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में कन्वर्ट करती हैं। चलो इसके कुछ एग्जाम्पल को देखते हैं। दोस्तों, आपको चार्ट में नज़र आ रहा है कि किस तरीके से थ्री वाइट शोल्डर बना, उसके बाद मार्केट सीधा अप ट्रेंड में चला गया। दोस्तों, इसी तरीके से हम इसका नेक्स्ट एग्जाम्पल भी देखते हैं। देखो, इस इस चार्ट में भी आपको किस तरीके से थ्री वाइट शोल्डर बनता हुआ नजर आ रहा है। उसके बाद मार्केट सीधा जिग जैग करके सीधा ऊपर की तरफ उठता गया, यानी कि अप ट्रेंड में कन्वर्ट होता चला गया है। दोस्तों, ये चार्ट पैटर्न एकदम थ्री वाइट शोल्डर के विपरीत दिशा में काम करता है। इसका नाम है थ्री ब्लैक क्राउन। दोस्तों, इसमें भी तीन candle नजर आती हैं, मार्केट को अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट कर देता है। ये एक बियरिश पैटर्न है। दोस्तों, अभी आपको चार्ट में नजर आ रहा होगा कि मार्केट अप ट्रेंड में, उसके बाद एक थ्री ब्लैक क्राउन बना है, उसके बाद मार्केट सीधा डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया। दोस्तों, इसी तरीके से ये चार्ट पैटर्न काम करता है। ये ये एक बेयरिश चार्ट पैटर्न है जो मार्केट को नीचे की ओर गिराता है। चलिए हम अपने नेक्स्ट चार्ट पैटर्न की ओर चलते हैं। दोस्तों, हमारे इस चार्ट पैटर्न का नाम है ट्वीजर बॉटम, यानी कि देखो इसमें जो पहली candle होती है ना वो थोड़ी रेड कलर की बनती है, दूसरी candle थोड़ी ग्रीन कलर की बनती है। जब ये कैंडल्स बनती है तो ये मार्केट को डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में कन्वर्ट करती है, क्योंकि ये एक बुलिश पैटर्न होता है। ये इसको एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। दोस्तों, मार्केट आपको डाउन ट्रेंड में नजर आ रहा होगा, अगर डाउन ट्रेंड में मार्केट गिरता है, उसके बाद नीचे एक ट्वीजर बॉटम बना है, उसके बाद मार्केट धीमे धीमे करके अप ट्रेंड में चला गया है। दोस्तों, इसी तरीके से ये चार्ट पैटर्न काम करता है। चलिए अब अपने चलते हैं नेक्स्ट चार्ट पैटर्न की ओर। हमारी जो नेक्स्ट candle है उसका नाम है ट्वीजर टॉप, यानी कि ये ट्वीजर बॉटम की विपरीत दिशा में काम करती है। ये एक बियरिश चार्ट पैटर्न होता है जिसमें पहली candle ग्रीन होती है, दूसरी candle रेड होती है। ये मार्केट को अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। दोस्तों, यह यानी कि एक बेयरिश पैटर्न है तो मार्केट को अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करे, करेगा। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल को समझते हैं। दोस्तों, जैसा कि चार्ट में हमें नज़र आ रहा है कि मार्केट अप ट्रेंड में चल रहा था, उसके बाद सीधा ऊपर एक ट्वीजर टॉप बना, उसके बाद मार्केट सीधा डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया। दोस्तों, इसी तरीके से ये चार्ट पैटर्न काम करता है। ये एक बेयरिश चार्ट पैटर्न होता है, इसको ध्यान में रखें। ये सारे चार्ट पैटर्न सीखने के बाद आप मार्केट में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाओगे। चलिए अपनी नेक्स्ट candle की ओर चलते हैं। दोस्तों, हमारे नेक्स्ट candle का नाम है लैंडर बॉटम। दोस्तों, इसमें आपको क्या है, जैसे कि कोई व्यक्ति सीढ़ियों के तहत लैंड कर रहा है, इस तरीके से मार्केट में जो कैंडल्स बनती है, तो पहले रेड रेड कैंडल्स बनेगी, उसके बाद एक ग्रीन कलर की candle बनेगी जो कि एक बुलिश पैटर्न है। दोस्तों, इन कैंडलों को किस तरीके से, इन चार्टों को किस तरीके से अप्लाई किया जाता है उसके बारे में लास्ट में बिल्कुल बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। दोस्तों, जब ये चार्ट पैटर्न बनता है तो मार्केट को डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में लेके जाता है। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल समझते हैं।
दोस्तों, जैसे कि आप चार्ट में देख रहे हैं कि चार candle ऐसी बनी जो कि जिस तरीके से लैंडिंग कर रहा, उसके बाद एक ग्रीन candle बनी, उसके बाद मार्केट सीधा अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया। दोस्तों, इसी तरीके से ये चार्ट पैटर्न काम करता है। दोस्तों, इन चार्ट पैटर्न को में जब पोजीशन बनाते हैं तो उसमें हम कन्वर्स जो कंफर्म होता है ना, कंफर्म का वेट करते हैं कि ये चार्ट पैटर्न सही से काम कर रहा है। उसके बाद हम लास्ट में बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलिए अपनी नेक्स्ट candle की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, हमारी नेक्स्ट candle का नाम है लैंडर टॉप, यानी कि आपको इस तरीके से नजर आएगा कि कोई चढ़ रहा है, सीढ़ियों के ऊपर चढ़ रहा है। इसमें पहली कैंडल्स होती हैं जो कि ग्रीन ग्रीन कैंडल्स होती है, बुलिश candle, उसके बाद एक बेरिश candle बनती है रेड कलर की, उसके बाद मार्केट सीधा डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो जाता है। तो चलिए इसके कुछ एग्जांपल देखते हैं, उसके बाद वीडियो को लास्ट मोमेंट वाली बातें करेंगे जो मैंने आपको वीडियो में पहले बताई हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको चार्ट पर नजर आ रहा है कि एक लैंडर टॉप बना, उसका मार्केट सीधा डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हुआ है। दोस्तों, लैंडर टॉप में आपको चार candle नजर आ रही हैं ग्रीन कलर की, उसके बाद एक रेड कलर candle बनी, उसके बाद मार्केट में बड़ी रेड candle बनी है, उसके बाद मार्केट धीमे धीमे करके डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया। दोस्तों, अब बात ये आती है कि हम इनमें किस तरीके से पोजीशन बनाते हैं।